C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है पाठ्थे चर्या पर आधारित श्रिंखला ध्वानी शाला तो आईए चलते हैं कक्षा 2 की ध्वानी शाला में प्यारे बच्चो नमस्कार मुझे मालूम है कि आप सभी कहानी और कविता सुनने के लिए बहुत बेचैन होंगे बहुत समय से इंतजार भी कर रहे होंगे तो लीजे आज आपका इंतजार खत्म हुआ और आज हम एक सुनते हैं कविता ये कविता हमारी पाठे पुस्तक रिमजिम में शामिल है क्या आप जानते हैं इस कविता का शीशक क्या है इस कविता में है एक उट जी हाँ उट ये कविता उट पर आधारित है रेगिस्तान में यही उट लोगों की सवारिक बनने का काम करता है तो आईए आज हम सुनते हैं एक कविता जिसका शीशक है उट चला तो तयार हैं सारे वच्चे उट चला भई उट चला हिलता डुलता उट चला उट चला भई उट चला हिलता डुलता उट चला इतना उंचा उंच चला उंच चला भई उंच चला उंची गर्दन उंची पीट पीट उठाए उंच चला बालू है तो होने दो बोज उंच को ढोने दो नहीं फसेगा बालू में बालू में भी उंच चला जब ठक कर बैठेगा उंच किस करवट बैठेगा उंच बता सकेगा कौन भला उन्ट चला भई उन्ट चला तो कैसी लगी आपको कविता ये कविता उन्ट के चलने पर है लेकिन ये उन्ट चल कहां रहा है सोचिए बिल्कुल सही ये उन्ट चल रहा है रेगिस्तान में अब रेगिस्तान में क्या होता है क्या रेगिस्तान से जुड़ा हुआ कोई शब्द हमारी कविता में आया है आपने जरू ध्यान से सुना होगा शाबाश ये शब्द है बालू और कविता में ये बात कैसे कही गई थी बालू है तो होने दो, बोज उट को ढोने दो नहीं फसेगा बालू में, बालू में भी उट चला अब आप ये सोच रहे होंगे कि जब हम बालू में चलते हैं तो हमारा तो पैर धस जाता है या कोई भी चलेगा तो उसका पैर बालू में धस जाएगा या फस जाएगा लेकिन उट कैसे चलता होगा आपने कभी उट के पैरों के बनावट देखी है उसके पैर गद्यदार होते है तो उसके पैरों में ऐसी खास बात होती है कि वे उट में धस्ते नहीं है और फिर उट तेजगती से रेगिस्तान में चल लेता है तो इसलिए कविता में यही बात कही है कि नहीं फसेगा बालू में, बालू में भी उट चला जब ठक कर बैटेगा उट, किस करवट बैठेगा उट? एक बहुत मज़ेदार घटना में आपको बताती हूं और यह घटना है इसी कविता के बारे में जब एक बार टीवी पे लाइफ सेशन चल रहा था और आप जैसे नन्ने मुन्ने यह कविता पढ़ते हूए देख रहे थे तो हमारे एक नन्ने दर्शक का सवाल आया था और पता है यह सवाल क्या था? यह सवाल था कि करवट किसे कहते हैं? अब मुझे समझ नहीं आया कि मैं इस बात का क्या जवाब दूँ तो मन ने कहा कि करवट तो करवट होती है अब इसका क्यारत है? फिर बहुत सोचा बहुत सोचा बहुत सोचा और बहुत सोचने के बाद फिर मैंने कहा कि जैसे हम बिस फिर बाई तरफ मोड़ते हैं बस यही दाई तरफ मोड़ना और बाई तरफ मोड़ना करवट कहलाता है। लेकिन मैंने एक और बात के लिए कहा कि जब हम साइकल चलाते हैं तो साइकल या तो हम सीधा चलाते हैं और कभी cycle को हम दाई तरफ मोडते हैं और कभी बाई तरफ मोडते हैं तो cycle का दाई तरफ और बाई तरफ मोड़ना करवट नहीं क्या लाएगा लेकिन ये खुब मज़दार बात थी कि करवट का मतलब क्या है तो इसलिए मुझे कभीता बेहत पसंद है और उसमें खास सोच से ये वाला हिस्सा कि जब थक कर बैठेगा उट किस करवट बैठेगा उट हम सोच सकते हैं कि उट क्यूं थक गया होगा और आप इसोचिए कि आप किन किन कामों को करते वे थक जाते हैं कहानी सुनते वे तो आप नहीं थकते होंगे मुझे भी कहानी कहना और कहानी सुनना बेहत पसंद है आप बच्चों को भी तो कहानी सुनना बेहत पसंद है और सोचिए और ऐसे कौन से काम है जिने करने में आप थकान महसूस करते हैं मैं सोच सकती हूँ खेलने में, आप कहेंगे नहीं, खेलने में तो बहुत मज़ा आता है, और छुपन छुपाई खेलने में तो सबसे ज़ादा मज़ा आता है, सब बच्चे अपने गली महले के बाकी साथियों के साथ खूब खेल खेलते होंगे, कोई चौपट की सड़क खे खेल हैं, लेकिन एक बात तो तय है, कि आप और हम कभी भी खेल खेलते वे नहीं थकते, तो ऐसे कौन से काम होंगे, जिने करते करते आप थकान महसूस करते हैं, यह हो सकता है कि आप कोई किताब पढ़ते पढ़ते थक जाते हूं, या फिर आप लिखते लिखते थक जाते ह तो ऐसे बहुत सारे काम हो सकते हैं आपके और हमारे जिसमें हमें थकान महसूस होती है यानि एक ही तरीके का काम घंटो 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 करने में हमें थकान महसूस होती है लेकिन ये बात तैह है जिस काम में हमें बहुत मज़ा आता है जिस काम को करने में हमें बहुत आनंद मह मेसूस होता है उस काम को घंटो करने में हमें कोई थकार मेसूस नहीं होती अच्छा इस कविता में एक और बात आई थी कि उंट चला भैं उंट चला हिलता डुलता उंट चला अब कभी जब हम अपने चलने की बात करते हैं तो हम क्या ये कहते हैं कि हम हिलतर डुलतर चल रहे हैं ये बात उट के उपर क्यों कही गई होगी शायद इसलिए क्योंकि उट के उपर बहुत सारा समान लदा पड़ा है और जब रेगिस्तान में चलता है तो रेगिस्तान सड़क की तरहां तो नहीं है सपाट नहीं है संतल भी नहीं है कहीं जादा बालू है तो कहीं कम बालू है कहीं बहुत जादा नरम बालू है तो कहीं थोड़ी सक्त बालू है तो जब ऊट रेगिस्तान में चलता है तो उसके पैर बालू में जाते होंगे तो कहीं उसका पैर जादा धस जाता होगा तो कहीं कम धसे लेकिन ऊट रेगिस्तान में बहुत अच्छे तरीके से चल सकता है वैसे ही जैसे आप और हम सड़क पर चल सकते हैं कहीं और रास्ते में चल सकते हैं घर में चल सकते हैं स्कूल में चल सकते हैं खेल के मैदान में डॉल लगा सकते हैं तो ठीक वैसे ही यह ऊट भी रेगिस्ता में बहुत मज़े से चल लेता है आप सभी बच्चे ये सोच रहे होंगे हम तो ऊट चला की कविता पढ़ रहे थे और अब हम कहां पर आ गए कामों में उलज गए तो बच्चों दरसल होता ये है कि जब हम कोई कहानी कोई कविता पढ़ते हैं तो हम उसे अपने अनुभव से जोडते हैं हम जैसे ही कोई कहानी पढ़ते हैं वैसे हमारे मन में कहानी बुनना शुरू हो जाती है यही बात कविता पर भी लागू होती है जब आप ऊट चला की कविता सुन रहे थे तो आप ऊट को अपने दिमाग में देख रहे थे आप ये कलपना कर रहे थे कि ऊट कै में क्या खास बात है खास बात बिल्कुल है शाबाश बच्चो आपने बिल्कुल सही पहचाना उट बहुत ऊचा होता है हमारे आसपास या हमने जंगल में तीवी पर चिडिया घर में तरह तरह के जानवर देखे हैं को जानवर तो बहुत छोटे होते हैं को जानवर बहुत म कि कितना उचा होगा ये उट तो आपके जहन में आपके मस्तिश्क में आपके दिमाग में जिराफ की भी तस्वीर उभर रही होगी तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि बिल्ली तो बहुत छोटी है लेकिन उट बहुत उचा है कुट्टे के लिए क्या कहेंगे कुट्ट ये आपको सवाल में नहीं फसा रही आप सोचिए इमाजिन कीजिए देखिए और तब जाकर ये तै कीजिए कि हाथी उचा है या उट उचा है कविता में एक और खास बात आई है शायद आप बच्चों ने बहुत घर से सुनी हो उची गर्दन उची पीट पीट उठाए हूट चला तो हूट कैसा है उसकी गर्दन उची है उसकी पीट उची है और पीट उठाकर रेगिस्तान में चल रहा है पच्चों आपने कभी टंग ट्विस्टर का नाम सुना होगा यानि कि हम किसी शब्द को या एक वाक्य को बहुत जल्दी जल्दी बोलते हैं जिसे हम ट्विस्टर कहते हैं जिसमें जीब लडखडाने लगती है तो इस कविता में ऐसे बहुत सारे शब्दाएं हैं जो जटपड बोलने का मजा देते हैं और जब हम जटपड बोलने की बात करते हैं तो शब्द लडखडा जाते हैं और हम जो बोलना चाहते हैं हम वो बोली न पाते हैं लेकिन मुझे पता है कि आप सभी बच्चे इस कविता के इस हिस्से को जटपट पर तो मैं आपको सुनाऊं कुछ उंच देखें मुझसे भी नहीं बोला जा रहा तो हम कोशिश करते हैं अब आप इस हिस्से को जल्दी से बोल कर बताईए और आपको पता चलेगा कि उंट पूँच उंची उंट पीट ये सारे शब्द ऐसे लड़ खड़ा गए, सब गड़मड गड़मड हो गए, तो कुछ पता ही नी चल रहा था, यही मज़ा है टंग ट्विस्टर का, और यही मज़ा है ऐसे शब्दों को जल्दी जल्दी बोलने का, तो आप इन शब्दों को दोहरा लीजे, याद रख और अपने दोस्तों से और अपने परिवार के सदस्यों से कहिए कि इस हिस्से को विवे जल्दी जल्दी बोल कर बताएं, आपको इस खेल में बहुत मज़ा आने वाला है, अब आप इस कविता को कोई नाम भी दे सकते हैं, हमने इस कविता को नाम दिया था, उट चला, हमन आप कह सकते हैं रेगिस्तान का उट ये भी शीशक अच्छा है आप उट भाई चले ये भी कह सकते हैं तो खुम मज़ेदार शीशक आप इस कविता के लिए टै कर सकते हैं आप कुछ भी रखिए हमें आपका टै किया हुआ सब पसंद आएगा आप बच्चे हैं ही इतने प्य आपके लिए हिलता डुलता उट चला इतना उचा उट चला अब इसमें खास बात क्या है इस कविता के इस अंच में खास बात है इतना उचा उट चला कविता में कहीं बताया ही नहीं गया कि उट कितना उचा है लेकिन हां उसकी उचाई को बताने के लिए इतना शब्द का इस्तेमाल किया है हिलता डुलता उंट चला इतना उंचा उंट चला अब आप सब बच्चे यह सोच रहे होंगे कि कितना उंचा उंट होगा तो मैं कुछ शब्दे कहती हूँ कुछ चीजों के नाम बताती हूँ और आप बताईये कि क्या उट इतना उचा होगा तो पहला क्या है उट कितना उचा होगा तुम्हारी कक्षा की दिवार जितना हाथी जितना या बिजली के खंबे जितना अगर आप इन तीनों में से किसी को भी सही नहीं मान रहे तो फिर आप खुद तै कीजे कि आपके हिसाब से उट कितना उचा होगा हमने यहाँ उट के उचे होने की बात की लेकिन कुछ जानवर ऐसे भी तो है जो बहुत मोटे है बिल्ली मोटी है? आप कहेंगे हाँ लेकिन अगर मैं उसके सामने कहूं कि गैंडा मोटा है तो आप कहेंगे हाँ और अब मैं गैंडे के सामने यह कहूं कि बिल्ली मोटी है तो आप कहेंगे ना तो आपकी हाँ और आपकी ना ये निर्भर करती है कि हम किन-किन जानवरों की बात कर रहे हैं यानि कि अगर हम जानवरों को अलग-अलग देखें तो हमें लगता है कि ये मोटा है, ये छोटा है, ये पतला है, ये दुबला है हमने तो अकेले-आकेले, जानवरों के नाम लिये तो हम मोटा neighbour, पतला, दुबला, उंचा नीचा हम ये तैय कर सकते हैं लेकिन कभी आपने सोचा है कि अगर हम दो-दो जानवरों के नाम ले तब आप ये तैकर पाएंगे कि कौन मोटा है और कौन मोटा नहीं है अगर मैं कहूं कि खूब मोटी बिल्ली आई घर में तो आप ये imagine कर सकते हैं तो चूहा तो बहुत छोटा सा है अब चूहा हमारे लिए छोटा है लेकिन मैं ये कहूं कि उस घर में एक चीटा भी आया तो अब आप कहेंगे चूहा बड़ा है तो बस यही शब्दों का हेर फेर है और आप ये तैकरने में थोड़ी दिकत तो महसूस करते होंगे कि उचा कौन है मोटा कौन है और छोटा कौन है तो अभी हमने उट के उचे होने की बात की अब हम मोटे होने की बात करें तो प्यारे बच्चों मुझे ये बताईए हाथी कितना मोटा होगा तुम्हारी मा के संदूग जितना सब बच्चे सोचेंगे कि मा के पास संदूग कितना वड़ा होगा या फिर उट जितना या फिर पहार जितना तो बच्चों को मैंने खहीं फसा तो नहीं दिया नहीं, यहीं तो मज़ा है शब्दों का तो हाथी कितना मोटा है, तुम्हारी मा के संदूख जितना या उठ जितना, या फिर पहार जितना या आप कोई और ऐसे शब्द इस्तमाल कर सकते हैं जिससे आप हाथी के मोटे होने के बारे में बता सके तो चलिए हमने बात की उचे होने पर, मोटे होने पर और अब हम बात करते हैं छोटे होने पर जैसे ये हमारे बच्चे छोटे मोटे से हैं वैसे चीटी भी छोटी सी है तो चीटी कितनी छोटी होगी? सोचे, चीनी के दाने जितनी, तो आप बच्चे कहेंगे, नहीं, इतनी छोटी तो नहीं होती तो चावल के दाने जितनी, नहीं, ये भी नहीं हो सकता तो इलाइची के दाने जितनी, तो आप बच्चे कहेंगे कि नहीं, ये भी नहीं है ठीक है तो चीन्टी आपके हिसाब से ना तो चीनी के दाने बराबर जितनी छोटी है ना चावल के दाने जितनी छोटी है और ना ही इलाइची के दाने जितनी छोटी है तो आप अपना शब्द खुद तै कीजे कि आपके हिसाब से चीन्टी कितनी छोटी है तो हमने इस कविता के आधार पर उट के बारे में बात की, हाथी के बारे में बात की और चीटे के बारे में बात की तो प्यारे बच्चों आप अपने हिसाब से और बहुत सारे जानवर सोच सकते हैं जैसे हम अगर पूच की बात करें ठीक है तो ऐसे बहुत सारे जानवर हैं जिनकी पूच या तो बहुत छोटी सी है या बहुत बड़ी है या फिर बहुत जबरीली है जबरीली का मतलब होता है जिसमें बहुत सारे बाल होते हैं और बहुत फूली विसी दिखती है जैसे गिल या ऐसे कौन से जानवर हैं जिनकी पूँच बहुत छोटी है या ऐसे कौन से जानवर हैं जिनकी पूँच बहुत लंबी है या ऐसे कौन से जानवर हैं जिनकी पूँच ना तो बहुत छोटी है और ना ही लंबी है लेकिन आप प्यारे बच्चे ये भी सोच रहे होंगे कि क कुछ जानवर तो ऐसे हैं, जिनकी पूँच हमीशा मुड़ी रहती है, मैं समझ सकती हूँ, आप सभी कुट्टे के बारे में बात कर रहे होंगे, कि कुट्टे की दुम हमीशा टेड़ी रहती है, वे कभी सीधी हो ही नहीं सकती, तो आपने गाई की पूँच भी देखी है, भैस की पूँच भी देखी है, हाथी की भी पूँच देखी है, अब हाथी तो इतना मोटा और इसकी पूँच इतनी छोटी सी, तो और तरह तरह के जानवर कौन से हैं, उट की भी पूँच होती है, शेर की पूँच होती है, और बंदर की पूँच होती है और लंगूर की पूँच तो बाप रिबाप कितनी लंबी होती है वह इत्ते उंचे पेड़ की एक टहनी पर बैठता है और उसकी पूँच नीचे जमीन को छोती है तो लंगूर की पूँच तो बहुत लंबी होती है तो अब आप ये खेल खेल लि और आप एक कागस पर सारे जानवरों के नाम लिख लीजे और ये अपने हाँ तै कर लीजे कि किसकी पूँच छोटी है और किसकी पूँच बड़ी है और आप फिर एक-एक पच्ची खोलते चले जाएए और सबसे पूँचते जाएए अच्छा बताईए कि गधे की पूँच कैसी होती है छोटी है या बड़ी है लंगूर की पूँच कैसी है छोटी है या बड़ी है ये खेल खेलने में आप सभी को बहुत मज़ा आएगा उट चला भै उट चला उट चला भै उट चला हिलता डुलता उट चला हिलता डुलता उट चला उट चला भै उट चला उट चला भै उट चला इतना उचा उच्छा उच्छा इतना उच्छा इतना उच्छा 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 उ उची गर्दन उची पीट उची गर्दन उची पीट पीट उठाए उच्छला उच्छला भै उच्छला बालू है तो होने दो बोज उठ को ढोने दो नहीं फसेगा बालू में बालू में भी उठ चला नहीं फसेगा बालू में भी उठ चला उठ चला भै उठ चला जब तक कर बैठेगा उठ जब तक कर बैठेगा उठ जब तक कर बैठेगा उठ बता सकेगा कौन भला उठ चला भै उठ चला बता सकेगा कौन भला उठ चला भै उठ चला उठ चला भै उठ चला उठ चला भै उठ चला तो आपने ये कविता सुनी उठ चला कैसी लगी आपको कविता? यकीन आपको इस कविता को सुनने में बहुत मज़ा आया होगा भै मुझे तो कविता गाने में बहुत मज़ा आया तो आज हम यहीं बिडा लेते हैं आपसे नमस्कार लुञख नहीं रुञान उंळा कि अ एक चील थी दोक्तर उर्मी उड़ जाती वो उपर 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 उचा इसे देख के नीचे पहुचे जहां मुसीबत उसे उड़ में उसे उचा उसे उड़ और उसे उपर एक जगा थी उबड़ खा बड़ वहां गिरा था खायल उट उर्मी उसके पास आई और देखा कहां लगी है चोट कहां उटने उब रहा था उचला एकदम उट बड़ा उखडा पैर तो उठना पाया चोट लगी और चिल गेडा उसे उर्मी उसे उचा उसे उड़ और उसे उपर उसे उखडा उचला उठना उसे हूट और हूट बड़ा उर्मी तब लगी दवा बताने उद बिलाव गया वोलाने उर्मी के उपचार से उट का दर्द मिटा तो लगा उंग ने तब उपदेश दिया उर्मी ने उट का है बस एक उपाएं मिलके रहो और दोस बनाओ फिर न करोगे हाए हाएं उसे उर्मी उसे उट उसे उपचार उसे उंग उसे उपदेश और उपआएं उसे उट और उद बिलाव अबना उबता उट धेलते उन सठ उनके पन गैसा थी उल्लू बिल्ली बंदर भालू खेले उद बिलावर हाथी ना इंजेक्शन कडवी गोली नहीं करना पड़ा उपवास मिलकर रहना दोस्त बनाना ये था उट का उपचार साथियो अभी आपने सुना पाठ्यक्रम पर आधारित श्रिंखला ध्वनी शाला निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुक्रेती और तनु गुप्ता ध्वन्यंकन शानु मुक्सीम और विकास सांगवान निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुत प्रस्तुत